चिड़िया बहन, हमें टोपी वाला घोंसला बनाना नहीं आता, आप चलें और हमारी मदद करें।
गोरी, हर सर्दी हर सर्दी में तुम्हारा टोपी वाला घोंसला बनवाती हूँ, आखिर आप याद क्यों नहीं रखती? देखो, इस बार मैं अपना घोंसला पहले बनाऊंगी और बाद में किसी की मदद करूंगी। आप जाएं, किसी और से मदद लें।
चिड़िया बहन, कैसी बातें करती हो, पहले हमारा घोंसला बनवा दो, अपना तो बाद में बना लेना।
नहीं गोरी, इस बार मैं पहले अपना घोंसला बनाऊंगी, हर बार मैं सबसे पीछे रह जाती हूँ। आप जाएं यहाँ से।
हाँ हाँ जाती हूँ, जरा सा पूछ क्या लेती हूँ, तू तो इतराने ही लगी।
ऐसे बोलते हुए गोरी कौवी वहाँ से चली जाती है। चिड़िया अपना घोंसला बनाने में व्यस्त हो जाती है।
गोरी, तुम अकेले ही आई हो, वो चिड़िया कहाँ है जो हर साल हमारा घोंसला बनाती है? कालू जी, चिड़िया चालाक हो गई है, इस बार मना कर दिया, बोल रही थी पहले अपना घोंसला बनाऊंगी। गोरी जी, अब क्या होगा? सर्दी शुरू होने तक तो चिड़िया अपना ही घोंसला बना पाएगी, फिर हमारा कब बनेगा? बनेगा बनेगा, और वो भी सर्दी शुरू होने से पहले बनेगा, आप चिंता ना करें। गोरी जी, मैं आपका पति हूँ, मुझे तो बता दें हमारा घोंसला कैसे बनेगा, कौन बनाएगा? वो तो जब बन जाए तभी देख लेना, बताने में कैसा मजा, बस इंतजार करो।
ऐसे बोलकर गोरी कौवी सैर सपाटे पर निकल जाती है। रास्ते में कबूतर और उसकी पत्नी लूसी अपना गरम घोंसला बनाने में मसरूफ थे। तभी गोरी कौवी उनके पास रुकती है।
कबूतर, तू अपनी पत्नी से कितना काम करवाता है, मेरे पति को देख, इस बार घोंसला खरीद के लाएगा, मेरे बारे में कितना सोचता है।
गोरी, आप जाएं यहाँ से और हमें हमारा काम करने दें।
जाती हूँ जाती हूँ, रुकना भी कौन चाहता है, लगी रहो लूसी बहन, लगी रहो, अभी तो आपका घोंसला आधा बना है।
ऐसे हंसते हुए गोरी कौवी वहाँ से चली जाती है। लूसी कबूतर पर भड़क जाती है।
आप कितने कंजूस हो, और उस गोरी के पति कौवे को देखो, उसका पति कितना ख्याल रखता है, घोंसला खरीद के लाने वाला है।
लूसी जी, आपको तो पता है मेरा काम ज्यादा अच्छा नहीं है, इन दिनों मैं खाली ही रहता हूँ, तो अपना घर बनाने में क्या बुराई है। ऐसे कबूतर अपनी पत्नी को समझाता है। गोरी मिट्ठू के पास जाती है।
मिट्ठू तोते, पूरे 500 दाने, पूरे 500 दाने देकर हम बना बनाया हुआ घोंसला ले रहे हैं। आप कैसे मेहनत करके अपना घोंसला बना रहे हो, थोड़ा दाना खर्च भी कर लिया करो। गोरी, मुझ पे दाना बस सर्दियों के लिए इकट्ठा हुआ है, अगर मैंने घोंसला बना बनाया हुआ खरीद लिया तो पूरी सर्दियों में क्या खाऊंगा, इसलिए खुद से ही बना रहा हूँ। बनाओ बनाओ, मैं तो पूरे जंगल के मजे लेती फिर रही हूँ, मुझे क्या चिंता।
ऐसे बोलकर गोरी कौवी वहाँ से भी चली जाती है। मम्मा, टोपी वाला घोंसला बनाने में कितनी मेहनत होती है, तो आप ये घोंसला क्यों बनाती हो?
हाँ गुड़िया, मेहनत तो बहुत होती है, मगर बेटा जब कोहरा छाता है तो इसी घोंसले से हमारी जान बचती है, इसलिए हमें ये घोंसला बनाना बहुत जरूरी होता है। मम्मा, तो मैं भी ये घोंसला बनाना सीख लेती हूँ ताकि मुझे कभी सर्दी से न मरना पड़े। हाँ हाँ बेटी, क्यों नहीं, पर आप अभी बहुत छोटी हो, मैं तुम्हें घोंसला बनाना सिखा दूंगी। अभी आप खेलें। मम्मा चिड़िया तो फिर से अपना घोंसला बनाने में लग जाती है। गोरी कौवी जो यहाँ वहाँ घूम रही थी, शाम को अपने घर आती है।
कालू, मैंने सभी पक्षियों की खूब हंसी उड़ाई, बड़ा मजा आया। लूसी और कबूतर तो झगड़ने भी लगे। ठीक है गोरी, तुम जो करो वो सब ठीक। अब ये तो बता दो हमारा गर्म घोंसला कब बनेगा? मुझे चिंता हो रही है। मैंने आपसे कहा ना, हमारा घोंसला बन रहा है, आप चिंता ना करें और मेरी तरह मौज मस्ती करें।
गोरी कौवी ऐसे अपने पति कालू को चुप कर देती है और सारा समय सैर सपाटे में बिताने लगती है। ऐसे ही कुछ समय गुजर जाता है। सभी पक्षियों ने अपने घोंसले मुकम्मल कर लिए थे। सर्दी भी शुरू हो जाती है। अब सब पक्षी अपने गर्म घोंसलों के अंदर बैठे थे। मम्मा, सच में इस घोंसले में तो बिल्कुल भी ठंड नहीं लग रही, ये चारों तरफ से बंद है। हाँ गुड़िया, तभी तो इसे टोपी वाला घोंसला बोलते हैं, बहुत मेहनत से बनता है ये।
गोरी, बहुत ठंड लगी है, कहाँ है आपका घोंसला? कालू, बस चिड़िया के जाने का इंतजार है मुझे। जैसे ही वो भोजन लेने जाएगी मैं उसका घोंसला चुरा लाऊंगी और उस पे हरा पेंट कर दूंगी, जिससे चिड़िया पहचान भी नहीं पाएगी। <laughs> गोरी, फिर तो चिड़िया को भी पता नहीं चलेगा कि उसका घोंसला हमने चुराया है। वाह वाह, क्या दिमाग लगाया है।
ऐसे कालू गोरी चिड़िया के घोंसले पर नजर लगाए बैठे थे। जैसे ही चिड़िया बाहर जाती है, कालू गोरी उसका घोंसला चुरा लेते हैं और उस पर हरे रंग का पेंट कर देते हैं।
देखा कालू, आ गया ना हमारा नया घोंसला, और बनाना भी नहीं पड़ा हमें।
कालू गोरी ऐसे खुशी खुशी चिड़िया के घोंसले में चले जाते हैं। चिड़िया शाम होने पर अपने घर आती है। वो अपना घोंसला ना देखकर बहुत रोती है। मेरा गरम घोंसला कोई चुरा कर ले गया, अब मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं, अपना घोंसला कहाँ ढूंढूं, मैंने कितनी मुश्किल से बनाया था, तबीयत भी खराब थी मेरी, कोई जालम ले गया। चिड़िया की नजर कालू गोरी के हरे घोंसले पर जाती है। वो तुरंत ही उनके पास जाती है। कालू गोरी, सच सच बताएं, मेरा घोंसला कहाँ है और तुम्हारे पास ये हरे रंग का घोंसला कहाँ से आया?
पूरे 500 दाने देकर खरीदा है मैंने, आएगा कहाँ से? अब भाग यहाँ से, मेरा पति कालू सो रहा है, वो जाग जाएगा।
ऐसे डांटते हुए गोरी चिड़िया को भगा देती है। मम्मा चिड़िया दूर से देख रही थी। मम्मा मम्मा, ये घोंसला हमारा ही है, उन्होंने इस पर हरा रंग किया है। मैंने गौरी आंटी के पंखों पर हरा रंग देखा था। गुड़िया बेटी, मुझे पता है, लेकिन अब मैं कुछ नहीं कर सकती। वो झूठे और मक्कार हैं, लेकिन इनको इसकी सजा जरूर मिलेगी। वो कैसे मम्मा? गुड़िया, इस बार मेरे पंखों में बहुत दर्द था, इसलिए मैं घोंसला मजबूत नहीं बना पाई। मैं तो अपने घोंसले की समय समय पर मरम्मत करती रहती, मगर ये गौरी बहुत कामचोर है, मेरा घोंसला ज्यादा दिन तक नहीं चल पाएगा। मम्मा, बुरे कौवों को तो सजा मिल जाएगी, लेकिन हमारा क्या होगा? हम कहाँ जाएं? मुझे बहुत सर्दी लगी है। चलो बेटी, कोई तो ठिकाना ढूंढना पड़ेगा, वरना यहीं सर्दी में मर जाएंगे। ऐसे दोनों माँ बेटी सर्दी में यहाँ वहाँ घूम रही थीं। वो दूर दूर तक जाती हैं। तभी चिड़िया की नजर ट्रेन के खाली डब्बे पर जाती है। वो काफी समय से वहीं पर पड़ा था। मिल गया गुड़िया बेटी, हमें सर्दी बिताने के लिए घर मिल गया। फिर दोनों माँ बेटी उस ट्रेन के डब्बे में चली जाती हैं और उसी को घास फूस से ढक लेती हैं। समय बीतने लगता है, बारिश शुरू हो जाती है। कालू गोरी का घोंसला टूट जाता है।
कालू, चिड़िया ने कैसा घर बनाया था, जरा सी बारिश में ही टूट गया। गोरी, अब हम कहाँ जाएंगे? मुझे बहुत ठंड लगी है।
कालू गोरी बारिश में सबसे मदद मांगते हैं, मगर कोई भी उन्हें अपने घर में नहीं रखता। वो भी दूर दूर तक उड़ते हैं। तभी गोरी की नजर उस ट्रेन के डब्बे पर जाती है। वो भागकर चिड़िया का दरवाजा खटखटाती है।
चिड़िया, तुम यहाँ, तुम यहाँ रहती हो? Please हमें भी अपने ट्रेन के घर में ले लो, हमारा घोंसला टूट गया।
नहीं गोरी, मैं तुम्हें अपने ट्रेन के घर में नहीं आने दूंगी। तुम वही हो जो मेरा घोंसला चुरा कर ले गई थी। अब भागो यहाँ से और मरो सर्दी में। ऐसे बोलकर चिड़िया अपने ट्रेन के घर में चली जाती है और दरवाजा बंद कर लेती है। कालू गोरी सर्दी की रात बारिश में बिताते हैं।
मिट्ठू तोते कबूतर, इस बार कुछ ज्यादा ही ठंड नहीं है, बिना आग के सब पानी पानी सा लगता है।
हाँ कालू, इस बार ऐसी ही बर्फबारी होगी। पहाड़ों वाले पक्षी भी बहुत परेशान हैं बर्फ से। ऐसे वो सब आग जला के बातें कर रहे थे। तभी उड़ती हुई कालू की पत्नी गौरी कौवी वहाँ आती है। उसका तो ठंड से बुरा हाल था।
बाप रे बाप, बहुत ठंड है, मैं मर ही ना जाऊं इस बर्फबारी में। <laughs> गोरी, तुमने तो पूरी रजाई ओढ़ ली, गरम कपड़े क्या कम पड़ गए? मिट्ठू तोते, ये देख, स्कार्फ, स्वेटर, जूते सब है मेरे पास, मगर इनके होते हुए भी मुझे बहुत ठंड लग रही थी, तो मैंने पूरी रजाई ओढ़ ली। अब जाके ठंड से राहत मिली है मुझे।
गौरी, ये तो तुमने बिल्कुल अच्छा किया, अब अपने पंख गरम कर लो।
मिट्ठू और कबूतर तो गोरी को देख देख कर हंस रहे थे। तभी वहाँ पर सुंदरवन जंगल का पक्षी आता है। बोले, सुंदरवन के पक्षी, सब ठीक तो है तुम्हारे जंगल में?
हाँ सब ठीक है, बस ठंड से थोड़े परेशान हैं। मैं आप सबको निमंत्रण देने आया हूँ। कल मेरी बेटी की शादी है, आप सबको आना है।
भाई साहब जी, शादी दिन की है या रात की?
बेटी की बारात आएगी, पूरा फंक्शन रात को ही होगा। शादी में आना ना भूलना। अब मैं चलता हूँ।
ऐसे न्योता देकर वो सुंदरवन का पक्षी वहाँ से चला जाता है। सभी पक्षी शादी में जाने के लिए बहुत खुश थे।
चलो अच्छा हुआ, कम से कम एक दावत तो मिली, वरना पूरी सर्दी बिना दावत के ही निकल जाती। कालू कौवे, मैं सबसे पहले जाके गरम गरम गुलाब जामुन खाऊंगा, फिर उसके बाद पनीर और तंदूरी, फिर चाउमीन और गोलगप्पे। बस कर मिट्ठू, मेरे मुंह में पानी भर गया है, कल जाके ही खा लेना सब। अभी से क्यों भूखा मरवाना चाहते हो? सूखे दाने में भी स्वाद नहीं आएगा मुझे।
तो ठीक है, कल शाम को सब तैयार रहना, हम सब मिलकर दावत खाने जाएंगे। फिर वो सभी पक्षी अपने अपने घर को चले जाते हैं और अगले दिन शादी में जाने की तैयारियां करते हैं।
हरियाली, अच्छे अच्छे कपड़े निकालो, हमें शादी में जाना है। अच्छे से क्या मतलब है मिट्ठू जी, हम अपने गर्म कपड़े पहन के जाएंगे, वहाँ बहुत ठंड होगी।
सिखाफ, गरम दस्ताने और टोपा सब पहन लिया, कुछ रह तो नहीं गया। हाँ, मेरे जूते, इन्हें तो मैं भूल ही जाती और फिर बिना जूतों के मेरे पैरों को ठंड लगती। ऐसे चिड़िया अपने जूते भी पहन लेती है और मिट्ठू तोते की घर की तरफ चल देती है।
एकदम सही समय पे आई हो चिड़िया, हमने अभी अभी अपने घर को ताला लगाया है, अब चलो।
फिर वो तीनों कबूतर और कालू गोरी के घर जाते हैं। कबूतर तो रास्ते में ही तैयार खड़ा था। फिर वो सब मिलकर कालू गोरी को घर बुलाने जाते हैं। गोरी कौवी तो आईने के सामने घंटों से अपना मेकअप कर रही थी। कालू कौवा काफी देर से उसका बाहर खड़ा इंतजार कर रहा था।
गोरी कब तैयार होगी? मैं कब से इंतजार कर रहा हूँ। बंद भी करो ये लीपा पोती। बस बस कालू, हो गया, बस पाँच मिनट तुम बाहर इंतजार करो सबका, वो सब तैयार हुए के नहीं।
फिर कालू कौवा अपने घर के दरवाजे पर बैठ जाता है।
हार झुमके टीका सब पहन लिया। अरे रे, मैं तो अपने महंगे वाले सैंडल पहनना भूल ही गई, अभी पहनती हूँ।
कालू भैया, गोरी बहन कहाँ है? उसे जल्दी से बुलाएं, हमें शादी में जल्दी पहुँचना है और हमें वापस लौट के भी आना है, रुकना नहीं है वहाँ। चिड़िया ने इतना बोला ही था, तभी गोरी कौवी भी तैयार होकर आ जाती है। मिट्ठू, हरियाली, कबूतर सब गोरी कौवी को घूर रहे थे।
अब मुझे घूरना बंद भी करो, वरना शादी में जाने से पहले ही मुझे नजर लग जाएगी। वाह गोरी कौवी वाह, कल तो तुम्हें रजाई में भी ठंड लग रही थी और आज एक भी गर्म कपड़ा नहीं पहना।
गोरी बहन, बहुत ठंड है, आप ऐसे ही चलोगी? जूते, सिखाप, टोपा कुछ तो पहन लें जिससे आपको सर्दी ना लगे।
चिड़िया, मैं शादी में ऐसे ही जाऊंगी। अगर मैंने तुम्हारे जैसे गर्म कपड़े पहन लिए तो मेरा महंगा हार, झुमके, टीका कौन देखेगा? गोरी, बात को समझो, रात का समय है, लौटते समय बहुत ठंड लगेगी, कहीं बीमार हो गई तो रोते रहना फिर।
बारी बारी से सब गोरी को समझाते हैं, मगर वो किसी की नहीं मानती और बिना गर्म कपड़ों के ही शादी में चली जाती है। शादी में तो सभी पक्षी गोरी को ही देख रहे थे। अरे अरे, आपका पर्स और सैंडल बहुत सुंदर है, आप काफी ज्यादा सुंदर दिख रही हैं, आपके जैसा शादी में कोई नहीं है।
धन्यवाद धन्यवाद, मैं हूँ ही सुंदर, गोरी कहते हैं मुझे।
ऐसे गोरी की तारीफ कर वो पक्षी चला जाता है। गोरी तो मन ही मन बहुत खुश हो रही थी।
देखा देखा तुम सबने कैसे सब मेरी ही तारीफ किए जा रहे हैं और तुम सब <laughs> और तुम सब तो लदे हुए भेड़ लग रहे हो। हाँ हाँ गोरी, अभी तो ले लो मुझे, जब घर वापस जाएंगे तो पता चलेगा।
फिर वो सब शादी के खूब मजे लेते हैं, तरह तरह का खाना खाते हैं।
मिट्ठू तोते, मेरे लिए जरा गुलाब जामुन तो लेके आना, इन सैंडलों से मुझ पे चला नहीं जा रहा। रानो चिड़िया, वो कालू कौवा ना जाने कौन से कोने में जाके खा रहा है और मुझे इस गोरी ने नौकर बना लिया है।
कोई बात नहीं मिट्ठू भैया, अब ला भी दें, गोरी कब से खड़ी है। फिर वो सब भरपेट खाना खा लेते हैं। वो सब खाना खाकर अपने जंगल लौट रहे थे। सब पक्षी आराम से उड़े जा रहे थे, मगर गोरी कौवी का तो ठंड से बुरा हाल था।
कालू, मुझे बहुत ठंड लग रही है, मुझे अपना मुखलर दे दो। नहीं गोरी, मैं अपना मुखलर तुम्हें नहीं दूंगा, मेरी गर्दन ठंड से अकड़ जाएगी, तुम्हें तो पता है। चिड़िया बहन, प्लीज अपना टोपा मुझे दे दे, मेरे कानों को बहुत ठंड लग रही है।
नहीं गोरी बहन, मेरे तो ठंड से सर में दर्द होने लगता है, मैं अपना टोपा आपको नहीं दे सकती, मुझे माफ करें। ऐसे गोरी कौवी मिठू और कबूतर से भी गर्म कपड़े मांगती है, लेकिन किसका मन था जो ठंडी में अपने गर्म कपड़े उतार के गोरी को दे दे। इसलिए पूरे रास्ते गोरी को तो ठंड लगती है। वो ठंड से कांपती हुई घर आती है। उसकी हालत तो बहुत खराब थी।
कालू, मुझे जल्दी रजाई दो, मैं मर गई ठंड से।
कालू कौवा गोरी को जल्दी से गर्म कंबल में ढक देता है, मगर गोरी को तो अभी भी ठंड लग रही थी।
तुम अपना कंबल भी मुझे ही दे दो कालू, तभी चैन से सो पाऊंगी।
फिर कालू कौवा अपना कंबल भी गोरी कौवी को दे देता है। दूसरे दिन सब पक्षी अपने अपने घरों से बाहर घूम रहे थे, लेकिन गोरी तो बीमार हालत में घोंसले में ही पड़ी हुई थी। कालू भैया, इतनी सुबह सुबह कहाँ जा रहे हो?
अब मैं क्या ही बताऊं, कल रात से गोरी ठंड से कांप रही है, बहुत बीमार है, उसे बुखार हो गया है। बुलबुल को बुलाने जा रहा हूँ।
ऐसे बोलकर कालू कौवा सीधा बुलबुल के पास जाता है और उसे बुलाकर घर लाता है।
गोरी, लगता है कल शादी में ज्यादा ही मिठाई खा ली, इसलिए बीमार भी होगी। अरे बुलबुल दी, मैंने क्या खाया, कल से ही लूज मोशन हो गए हैं, बढ़िया सी दवाई दे मुझे।
गोरी की ये बात सुनकर कालू कौवा जोर से हंसने लगता है।
<laughs> और दिखाओ अपना महंगा महंगा सामान, अपनी ब्यूटी। अब आया ना मजा, कल से ही पड़ी हो घोंसले में, देखो तो जरा इसका हाल। बस बस कालू, बहुत हंस लिया। गोरी के पंख पकड़ो, इसके इंजेक्शन लगाना है तभी ठीक होगी।
गोरी तो इंजेक्शन का नाम सुनकर डर जाती है, मगर कालू कौवा उसे पकड़ लेता है। बुलबुल गोरी को बड़ा वाला इंजेक्शन लगाती है। गोरी तो दर्द से चीख जाती है। सभी पक्षी भी वहाँ पर जमा हो गए थे।
मर गई मर गई मैं तो, अब कभी भी शादी में बिना गर्म कपड़ों के नहीं जाऊंगी मैं, नहीं जाऊंगी मैं। ये ले दवाई, सुबह शाम खानी है तुम्हें। गोरी, अब दावत के साथ साथ ये दवाइयाँ भी खाओ, कड़वी कड़वी। अगर बाकी सबकी तरह चलती तो आज ठीक होती।
आज मम्मा चिड़िया बहुत खुश थी। उसकी दोनों बेटियां गुड़िया और पिंकी का रिश्ता जो हो गया था। गुड़िया पिंकी हमेशा अपने सास ससुर की सेवा करना, उनका सम्मान करना और बेटा कभी उल्टा ना बोलना।
माँ, अब ये फालतू का बोलना बंद करें और ये बताएं मुझे, वो मेरे लिए लहंगा कौन सा लाएंगे?
पिंकी, तुझे बस अपना लहंगा ही दिखाई देता है, मेरी और किसी बात पर तो जरा भी गौर नहीं करती। हाँ पिंकी दीदी, ये कौन सा तरीका है मम्मा से बातें करने का? मम्मा हमें अच्छी बातें ही तो सिखा रही थी, जो आप ऐसे बोलने लगी।
मुझे आप दोनों से बातें ही नहीं करनी, मैं जा रही हूँ।
ये कौन सा समय है घर से बाहर जाने का? जहाँ भी जाना है सुबह जाना, चुप करके बैठो घर में।
देखें मम्मा, कान खोल के सुन लें, अगर वो मेरी पसंद का लहंगा नहीं लाए तो मैं ये शादी नहीं करूंगी।
ऐसे कहकर पिंकी चिड़िया अपने घोंसले में सो जाती है। मम्मा चिड़िया तो बहुत हैरान थी, अब इस लड़की को मैं कैसे समझाऊं? जैसे गरीब पक्षी हम हैं, ऐसे ही वो पक्षी हैं, वो इसकी फरमाइशें कैसे पूरी करेंगे? मम्मा आप परेशान ना हो, पिंकी दीदी आज बहुत गुस्से में थी तो ऐसा बोल दिया, सुबह देखना सब ठीक हो जाएगा। ऐसे खुद को समझाते हुए वो दोनों भी सो जाती हैं। सुबह हो जाती है। गुड़िया तो अपने घोंसले से जा चुकी थी।
पिंकी, आपने शादी का मना करके बहुत अच्छा किया, और वैसे भी वो पक्षी बहुत गरीब हैं, आपके लिए कुछ नहीं लाने वाले।
मोंटू चिड़ा पिंकी से ऐसे बोल ही रहा था, तभी मम्मा चिड़िया पिंकी को ढूंढते हुए उनके पास आती है। गुड़िया, कितनी बार मना किया है इस मोंटू से बातें ना किया करें, पर आप मेरी कोई बात नहीं सुनती, हर समय अपनी ही चलाती हैं।
मम्मा, अब आप मुझे सिखाओगी मुझे किससे बातें करनी चाहिए? अपनी मर्जी से मेरी शादी तो तय कर चुकी हो, पर मैं ये शादी अपने तरीके से ही करूँगी।
मोंटू, तुम हम्मा बेटी की बातें क्या सुने जा रहे हो? जाओ यहाँ से।
मैं भला यहाँ से क्यों जाऊँ? कहीं जाना है तो आप जाएं, मैं तो यहीं पे रहूँगा।
देखा पिंकी, इस मोंटू को खुद ही जरा सी अकल नहीं है और आप इस बेअकल की बातों में आ जाती हैं। अब घर चलें, गुड़िया सुबह से तुम्हारे लिए बहुत परेशान है। ऐसे पिंकी को समझाते हुए मम्मा चिड़िया घर आती है। पिंकी, आप बस लहंगे की वजह से परेशान हैं। बेटा, मैं आपकी पसंद का उनसे तो नहीं बोल सकती, पर मेरी बच्ची मेरा विश्वास करें, मैं आपके लिए बहुत अच्छा लहंगा लेकर आऊंगी, बिल्कुल राजकुमारियों जैसा। आप बस खुश रहें।
ठीक है मम्मा, आप ये वाला लहंगा लेकर आना, मेरी दोस्त ने यही पहना था।
अपनी बेटी से फोटो लेकर मम्मा चिड़िया सोनार की दुकान पर जाती है। रानो, क्या खरीदना चाहती हो? शादी के लिए गहने बनवाने हैं? नहीं नहीं, मैं तो ये हार बेचने आई हूँ। रानो, ये हार टुन्नू ने बड़ी खुशी से आपके लिए बनवाया था और आज आप इसे बेचना चाहती हो। मैं क्या करूँ, जरूरत ही ऐसी आन पड़ी है। बेटियों की शादी में कुछ पैसे कम पड़ गए, इसलिए बेचने आई हूँ। फिर सोनार उल्लू हार को ले लेता है और रानो को पैसे दे देता है। रानो पैसे लेकर बाहर आती है तो गुड़िया को देखकर चौंक जाती है। मम्मा, आपने पापा की आखिरी निशानी को बेच दिया, इससे अच्छा तो आप मेरी बालियां बेच देती। कैसी बातें करती हो गुड़िया, ये बालियां आपके कानों की शोभा बढ़ाएंगी। और इस हार का क्या है, ये कितना पुराना हो गया था, तो मुझे नहीं लगता इसकी कोई जरूरत है। ऐसे मम्मा चिड़िया अपना दर्द छुपाते हुए कपड़ों के शोरूम चली जाती है और पिंकी का मनपसंद लहंगा खरीद लेती है। ये देखें पिंकी दीदी, मम्मा आपके लिए कितना अच्छा लहंगा लेकर आई हैं। हाँ पिंकी, अब कभी भी शादी से इनकार ना करना, कुछ ही दिन बचे हैं आपकी शादी के, अब खुश रहना सीखें। ऐसे मम्मा चिड़िया शादी से जुड़े कामों को निपटा रही थी। वो बहुत भाग दौड़ कर रही थी। गोरी बहन, बस शांति से ये शादी हो जाए, कभी कभी तो मन बहुत घबराता है।
रानो, तू खामखा चिंता करती है। जिस घर में तेरी बेटियों का रिश्ता हुआ है वो बहुत नेक दिल पक्षी हैं। माना के थोड़े से गरीब हैं मगर बहुत संस्कारी हैं। तेरी बेटियों को बहुत खुश रखेंगे, तुझसे भी ज्यादा।
वो दोनों ऐसे बातें कर रही थी, तभी मम्मा चिड़िया की नजर पिंकी पर जाती है। वो मम्मा चिड़िया का लहंगा लेकर बस उड़े जा रही थी। वो दोनों भी उसका पीछा करती हैं और पिंकी मोंटू चिड़े के पास आकर रुक जाती है।
मोंटू चिड़े, ये लो, आ गया मेरी शादी का लहंगा भी। पिंकी, इतना महंगा लहंगा वो पक्षी कभी नहीं ला सकते। ये मेरी मम्मा ने ला कर दिया है मुझे। अब मैं क्या करूं, कैसे ये शादी रोकूं? मुझे उस संस्कारी दीपू से शादी नहीं करनी। पिंकी, आप एक काम करें, ये लहंगा इस नदी में फेंक दें और अपनी मम्मा से दूसरा लहंगा मंगवाएं। इस बार इतना महंगा लहंगा मंगवाना कि वो ला ही ना पाएं, फिर आप शादी भी मत करना।
फिर पिंकी अपना लहंगा नदी में फेंक देती है। मम्मा चिड़िया तुरंत ही नदी में जाकर लहंगा पकड़ती है। अच्छा तो पिंकी, इस निठल्ले मोंटू के लिए तुम अपनी शादी तोड़ना चाहती थी और मैं पागल बस तुम्हारी ख्वाहिशें ही पूरी किए जा रही थी।
मम्मा, अब आपको सब पता ही चल गया है तो ये भी जान लें, मैं उस दीपू चिड़े से शादी नहीं करूंगी। मुझे मोंटू पसंद है, मैं अब मोंटू चिड़े से ही शादी करूंगी। पिंकी जरा शर्म कर, ये क्या बोले जा रही है? एक हफ्ते बाद आपकी शादी है और आपकी मम्मा ने क्या कुछ नहीं किया, घर तक को गिरवी रख दिया है। तो मैंने कहा था ये सब करने के लिए।
पिंकी बेटा, ऐसा ना बोलें, लड़के पक्षी वालों पर क्या असर पड़ेगा। उसी घर में आपकी छोटी बहन का भी रिश्ता हुआ है, कम से कम उसके बारे में तो सोचें, ऐसे शादी से मना ना करें।
मम्मा, वो तो बहुत भले पक्षी है ना, तो उन्हीं से कह दो गुड़िया को ब्याह के ले जाएं। मैं तो जा रही हूँ मोंटू के साथ।
ऐसे कहकर वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। मम्मा चिड़िया पर तो दुखों का पहाड़ टूट चुका था।
रानो बहन, तुम अब घर जाओ, मैं लड़के पक्षी वालों के घर जाती हूँ, उनको भी तो ये बात बतानी होगी। मैं शाम को फिर से आऊंगी।
ऐसे बातें करते हुए गोरी लड़के पक्षी वालों के घर जाती है और उन्हें सारी बातें बता देती है।
ये तो पिंकी ने बहुत गलत किया है, मगर उसकी सजा हम गुड़िया को नहीं देंगे। हम बारात लेके समय पर ही आएंगे।
गोरी भागी भागी रानो के घर आती है और उसे सारी बातें बता देती है। अगले हफ्ते धूमधाम से गुड़िया की बारात आती है। दूर बैठी पिंकी ये सब देख रही थी।
मैंने इस मोंटू से जल्दबाजी में शादी करके बहुत बड़ी गलती कर दी। उसके पास तो खुद का घर भी नहीं है, भोजन तक मुझसे मंगवाता है और इधर गुड़िया की बारात कितनी धूमधाम से आ रही है।
पिंकी ऐसे सोचते हुए बारात में शामिल हो जाती है। वो चेहरा भी ढक लेती है। बारात आगे बढ़ती है। मम्मा चिड़िया पिंकी के लिए लाया हुआ लहंगा गुड़िया को पहनाती है। गुड़िया बहुत सुंदर लग रही थी। पिंकी तो उसे देखकर हैरान थी।
मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी जो उस फटीचर मोंटू की बातों में आके रिश्ता तोड़ लिया।
पिंकी ऐसे सोचती है और गुड़िया की शादी को नहीं देख पा रही थी। वो वहाँ से मोंटू के घर चली जाती है।
पिंकी अपनी बहन की शादी से खाली हाथ ही आ गई, मिठाइयाँ नहीं लाई। मोंटू, आपको तो सब पता है हमारी शादी किन हालातों में हुई है और किसको पता था मैं वहाँ आई हूँ, तो मिठाइयाँ कौन देता।
ऐसे कहकर पिंकी चिड़िया रोने लगती है। तभी रानो चिड़िया वहाँ पर आ जाती है।
मम्मा आप यहाँ और ये सब मेरे लिए है।
हाँ पिंकी, चाहे तो कितने भी छुपते छुपाते क्यों ना आई हो, पर माँ की नजरों से कभी नहीं छुप सकती।
मैं तुझे शादी में भी जरूर बुलाती, अगर तेरे ससुराल वाले ये बारात लेकर नहीं आते और उनकी जगह कोई और होते।
माँ, मुझे माफ कर दें, मैंने आपके साथ कितना बुरा व्यवहार किया।
बेटा, मैं आपसे गुस्सा कब थी जो माफ करूंगी, बस यही कहने आई हूँ, जो रिश्ता तुमने खुद जोड़ा है उसमें हमेशा खुश रहना, निभाने की कोशिश करना, खुद को कभी अकेला मत समझना और कमजोर तो कभी मत पड़ना। अब मैं चलती हूँ, गुड़िया की विदाई भी करनी है। ऐसे दुखी मन से मम्मा चिड़िया घर आती है और गुड़िया को विदा करती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है, बच्चे चाहे माँ बाप को कितना भी दुख क्यों ना पहुँचा दें, मगर माता पिता अपने बच्चों की आंखों में आंसू देखते ही सब भूल जाते हैं। आपका धन्यवाद।